हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Surface mining के ऊपर, साथ ही हम open pit mining के ऊपर भी बात करेंगे। तो दोस्तों, Surface mine एक ऐसा माइन होता है जिसमें जो ओर है हमारा वो सरफेस के नियर लाई करता है और उसको एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम जो रॉक और सॉइल का कवरिंग है उसको रिमूव करते हैं। और दोस्तों, Surface mining में हमें रूफ की सपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ती है, तो इससे बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं Surface mining के। तो अगर बात करें Surface mining के एडवांटेजेस के ओवर अंडरग्राउंड Mining, तो ये एक मेजर कारण है कि Surface mining जनरली हम मोर प्रैक्टिस में लाते हैं as compare to underground mining. तो दोस्तों, Surface mining के भी बहुत सारे मेथड्स होते हैं। आज हम बात करने वाले हैं open pit mining के ऊपर। तो दोस्तों, आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं open pit का। तो दोस्तों, open pit mining एक ऐसा मेथड होता है जिसमें हम जो रॉक या मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं वो एक open pit को क्रिएट करके हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। और दोस्तों, open pit हम इसलिए इसको बोलते हैं क्योंकि इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं और भी जो हमारे मेथड्स होते हैं मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, जैसे टनलिंग हो गया, तो उससे डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम open pit टर्म का यूज़ करते हैं। क्लियर है दोस्तों? और दोस्तों, open pit माइंस वहाँ हम यूज़ करते हैं जहाँ जो हमारा कॉमर्शियली यूज यूजफुल मिनरल्स है या रॉक्स है वो सरफेस के नियर लाई करता है। और जो ओवरबर्डन है दोस्तों, ओवरबर्डन मैंने यहाँ एक टर्म यूज़ किया। ओवरबर्डन का मतलब होता है जो सॉइल और रॉक के लेयर्स होते हैं जो बेडरॉक को कवर करते हैं, यानी जो सरफेस मटेरियल होते हैं जो कि हमारे वैल्यूएबल डिपॉजिट को या कमर्शियल यूज मिनरल को ढक कर रखते हैं, उन्हें हम ओवरबर्डन बोलते हैं। तो दोस्तों, Surface mining हम पहले ओवरबर्डन को रिमूव करते हैं और उसके बाद जब हमारा कोल या जो अदर मिनरल्स है वो हम ऑब्टेन कर लेते हैं, उसके बाद वापस उसको रिप्लेस कर देते हैं। तो दोस्तों, open pit mining हम उन केसेस पे यूज़ करते हैं जहाँ जो ओवरबर्डन है दोस्तों वो रिलेटिवली थिन होता है, मतलब पतला होता है। और, और दोस्तों, और टनलिंग हम उस केस में यूज़ करते हैं जहाँ जो हमारा जो बहुत सरफेस के नीचे रहता है और बहुत ज़्यादा नीचे रहता है, और दोस्तों जो ओवरबर्डन रहता है वो थिक रहता है। तो दोस्तों, उसके एक, एक और डेफिनेशन की बात करें तो हम उसे बोल सकते हैं open pit mining को हम डिफाइन ऐसे कर सकते हैं कि एक प्रोसेस ऑफ Mining है जो कि सरफेस के नियर हम करते हैं, सरफेस पिट एक पिट क्रिएट करके, पिट एग्जीबिट करके और यूजिंग बेंचेस। ठीक है दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं ये सब इमेज है बेंचेस का। ओके, हॉरिजॉन्टल बेंचेस दोस्तों आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें भी हम सबसे पहले रॉक को ब्रेक करने के लिए हम ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करते हैं, उसके बाद मटेरियल का हैंडलिंग के लिए हम लोडिंग और हॉलेज का यूज करते हैं। तो ये सब मेथड्स इसमें एम्प्लॉय किया जाता है। और दोस्तों, open pit mining ज़्यादातर दोस्तों Mining मेटलिक और नॉन मेटलिक डिपॉजिट के लिए यूज़ किया जाता है, और कोल और रिस्ट्रिक्टेड मैनर में कोल या अदर बेडेड डिपॉजिट के लिए हम open pit का यूज़ करते हैं। और दोस्तों, जो मटेरियल्स हम एक्सट्रैक्ट करते हैं open pit में, उसमें clay, coal, gravel, granite, gypsum, limestone, marble, sandstone, metal ores such as copper, iron, gold and molybdenum, ये सब दोस्तों हम एक्सट्रैक्ट करते हैं open pit माइंस के थ्रू।
तो दोस्तों nine nine metre to thirty metre के हाइट में जो बेंचेस में जो ओवर और ओवरबर्डन होता है उनको हम रिमूव करते हैं अगर ओवरबर्डन प्रेजेंट हो तब। और दोस्तों हम किसी भी डेप्थ का पिट को क्रिएट कर सकते हैं जो बेंचेस है उसको ऐड कर करके, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों अगर थिक डिपॉजिट की बात की जाए तो दोस्तों थिक थिक डिपॉजिट में बहुत सारे बेंचेस यूज में आते हैं और ये एक इन्वर्टेड कोन, एक उल्टा कोन को रिसेंबल करते हैं। आप दोस्तों इमेज में देख सकते हैं ये एक उल्टा कोन को रिसेंबल करते हैं, ठीक है। इमेज में आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों ये। और दोस्तों अगर डिपॉजिट या ओवरबर्डन पतला हो, थिन हो दोस्तों, तो सिंगल बेंच में भी काम हो जाता है। तो दोस्तों ये था Surface mining और open pit mining. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। वीडियो पसंद आई तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.